Hi there दोस्तों, welcome to the channel Knowledge in General. मेरा नाम है अमित कश्यप और दोस्तों जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं ये एक लाइव का सेशन है। इसके अंदर आप यहाँ देख रहे हैं कि ये एक जो करेक्टर है यहाँ पे नाच रहा है ऑन लाइव। तो दोस्तों ये वाला जी I F kind of चीज़ है, क्योंकि ये पूरा जब डांस करके फिनिश होगा ये यहाँ पे कॉन्टीन्यूस नाचता रहेगा when we are doing live. तो लाइव में ये वाला चीज़ कैसे कर सकते हैं, ये वाला ट्यूटोरियल उसी के ऊपर है। सो, अब हम जो है O B S से बाहर निकल के आपको बताते हैं कि ये वाला चीज़ कैसे हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ मैं बताने जा रहा हूँ कि वो वाला चीज़ हम कैसे कर सकते हैं। एंड अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेरी दोस्तों ये रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको इस तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। सो, आगे बढ़ते हैं ट्यूटोरियल के अंदर। तो यहाँ पे हम सीन नंबर टू पे आते हैं और यहाँ पे हम ऐड करेंगे। ऐड क्या करेंगे, एक मीडिया सोर्स। मीडिया सोर्स पे क्लिक करते हैं, मीडिया सोर्स पे ओके कर देंगे। अब मैंने क्या कर रखा है, ऑलरेडी ये ग्रीन स्क्रीन वाली जो वीडियो है वो मैंने यहाँ पे सेव कर रखी है। ब्राउज़र में जाके मैं उसको ओपन करता हूँ, आप देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। ये देखिए, ये डांसिंग वीडियोस हैं, ये आपको इजीली अवेलेबल मिल जाएंगी यूट्यूब के ऊपर। यूट्यूब से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, कॉपीराइट फ्री होती हैं, आप उसी हिसाब से सर्च कीजिएगा। तो ये जैसे स्पाइडरमैन एंड थैनोस वाली है, ये मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और बिफोर I go ahead यहाँ पे मैं लूप का ऑप्शन क्लिक कर रहा हूँ ताकि ये लूप में रेगुलरली चलती रहे। मान लीजिए जब जब भी डांस ख़त्म होगा तो अकॉर्डिंगली फर्स्ट जहाँ से स्टार्ट किया था वहाँ से वो वाली चीज़ शुरू हो जाएगी। तो इसको हम ओके कर लेते हैं। ओके कर दिया, आप देखेंगे स्क्रीन पे जो है ये डांस करना इन्होंने शुरू कर दिया। तो मैं अपने हिसाब से इस स्क्रीन को जो है छोटा कर लेता हूँ। ये समझ लीजिए जो ब्लैक पोर्शन आप देख रहे हैं ऊपर, ये लाइव का पोर्शन है, लाइव चल रहा होगा। अब ये वाला चीज़ सबसे ऊपर है यहाँ पर, तो इस तरह से जो लूप में हम ये चीज़ चले जाएगी, डांस कर रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, मीडिया सोर्स पे फिर दोबारा अपने माउस का राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आती है फिल्टर्स की। फिल्टर्स पे ओपन कीजिए और ये फिल्टर का विंडो ओपन हो गया। तो फिल्टर के विंडो में आपको क्या करना है, यहाँ पे इफेक्ट देख रहे हैं, इफेक्ट फिल्टर्स, इसमें आप ऐड करेंगे और ऐड करेंगे क्रोमा की। क्रोमा की को ऐड करते ही आप देखिएगा ओके दबाते ही पीछे का बैकग्राउंड जो है वो गायब हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी की कलर सिलेक्टेड है ग्रीन। ऐसे डिपेंडिंग ऑन बैकग्राउंड कैसा है, ब्लू है या अलग अलग कलर्स हैं, तो वो आप सिलेक्ट करके इस तरह से उसको कर सकते हैं। अब मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करूँगा तो आप देखिएगा ये लाइव में आगे एज एन ओवरले ये ऐसे डांस चलता रहेगा। अभी जैसे स्पाइडरमैन कर रहा है, इसके साथ फिर थैनोस आ जाएगा। तो इस तरह की चीज़ जो है अगर आप अपने लाइव सेशन में करना चाहें तो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। सिर्फ एक बार आपको ये वाला चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट करना है और आपके सीन में ये वाला चीज़ रेगुलर चलता रहेगा। सो, दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। This is Amit Kashyap signing off and thanks for watching this video दोस्तों।